टीवी रियाल्टी शो इंडियाज बैस्ट डांसर का एक वीडियो कुछ दिनों पहले खूब बारल हुआ था इसमें शो के जज टेरेंस लुईज नोरा फतेही के हिप्स पर हात मारते नदर आये थे इस वीडियो के सामने आने के बाद सोशल मीडिया पर लोगों ने टेरेंस लुईज को जम कर लताड़ लगाई थी हाला कि टेरेंस लुईज ने अब इस मामले में अपनी सफाई पेश की है जानकारी देदे कि वाइरल वीडियो पर बात करते वे टेरेंस लुईज ने एक इंटर्वी को जरान कहा कि जब मैंने पहली बार ये वीडियो देखा तो मुझे कोई दिक्कत नहीं हुई इस वीडियो में इस्तिमाल किया गया एफेक्ट साफ नजर आ रहा है तो ऐसे में टेरेंस ने कहा कि कोई भी समझदा सक्ष इसे देख सकता है आज के समय में हर सेलिबरेटी पर मीम बन नहीं है जिस शरारती मीमर्स के काम है और मुझे इसमें फरक नहीं पड़ता है यानि कि इनका कहना है कि ये एडिट किया हुआ है टेरेंस ने आगे कहा कि मैं उनके साथ दो हफ़तों के इंटिमेट सीक्वेंस की शूटिंग करने के बाद ऐसा कुछ क्यों करूँगा शुक्र है कि मुझे जिन्दगी भर महिलाओं का खुब प्यार और अटेंशन मिला है जिससे मैं खुद को करप्ट महसूस नहीं करता मेरे मन में नौरा के लिए बहुत सम्मान है और इस तरीके चीजे किसी 17 साल के इंसान को गुलगुदी करेंगी मैं 45 साल का हूँ ये कहते हैं कि टेरंस ने बताया कि वीडियो वारल होने के 4-5 घंटों में उने बुरी तरे ट्रोल किया जाने लगा था उने लगा था नफरत भरे कॉमेंट्स का सामना करना पड़ा साथ ही इस पर टेरंस ने कहा कि मैं हमेशा सोचल मीडिया पर पोजिटिव साइट देखता हूँ हाला कि कुछ लोगों द्वारा इस्तिमाल की गई बाशा काफी अपमान जनक थी लेकिन मेरे फैंस ने मेरे सपॉर्ट करके आकर मेरी इस लड़ाई में मेरा साथ दिया था इसलिए मैंने जैन मास्टर का इस्तिमाल मैसेज शेयर किया था बता दी कि ये वीडियो वारल होने के बाद टेरंस लुईस ने जैन मास्टर की खाहानी सुनाते म bricklay नहीं थी पूरम के साथ बतोर गेस्ट पहुंचे थे इसी दोरान जब शो के तीनों जजज उन्हें वेलकम करने के लिए जुक रहे थे तो टेरंस का हाथ नोरा फतही के हिस्थ पर लगा था बता दे कि मलाइका रोड़ा के करोना पोजिटिव होने के बाद नोरा फतही ने उन्हें कुछ हफ्तों के लिए इंडियाज बैस्ट डांसर शो से रिप्लेस किया था हाला कि मलाइका आप वापस शोका जज बनने के लिए तैयार है नैस्ट नाइन लैफ सभी बत्रिपोर्ट